टर्निंग इंसर्ट के विषय में। insert deesignation system, आज हम पढ़ेंगे insert deesignation system. इंसर्ट को पहचानते कैसे हैं कि इंसर्ट का नोमेनक्लेचर क्या नाम है। तो देखो, जैसे एक एग्जांपल है सी एन एम जी बारह जीरो चार जीरो आठ आर फिफ्टी टू। तो देखो, पहला नोमेनक्लेचर का पहला वर्ड सी बताता है शेप, वह इंसर्ट कैसी, पहला वर्ड बताता है वह कैसा शेप है। तो देखिए R C, R means round, C D K S square triangle V W. देखिए फिजिकली देखते हैं, देखो D, D shape, D shape, V shape, V shape की वी एन एम जी। देखो सी शेप की, सी शेप, सी शेप की इंसर्ट, डब्लू, डब्लू शेप की डब्ल्यू एन एम जी। तो T triangle T N M G. तो पहला वर्ड बताता है कि इंसर्ट का शेप कैसा है, W N M G, W shape की, V N M G, V C T. तो पहला वर्ड क्या बताता है? शेप, वह किस शेप की है। सेकेंड वर्ड क्लियरेंस एंगल। देखो यहां पे क्लियरेंस एंगल, अगर एन लिखा है, जैसे सी एन एम जी एन है, एन मतलब जीरो। अगर यहां बी होता तो पांच अंश का, और अगर यहां सी होता तो सात अंश का, और यहां पी होता तो ग्यारह का, डी होता तो पंद्रह का। तो ये दूसरा वर्ड बताता है क्लियरेंस एंगल। क्या बताता है? Clearance angle. अब इंसर्ट में फिजिकली देखो क्लियरेंस एंगल क्या होता है, जो इसका आगे का ये हिस्सा है, ये और ये, इसका झुकाव देखो, तो ये तो स्ट्रेट है, देखो एकदम सीधा दिख रहा है, तो इसमें क्लियरेंस एंगल नहीं है। लेकिन देखो ये C C M T, C C M T, C C, इसका नाम है सी सी एम टी। तो दूसरा वर्ड सी सी एम टी में दूसरा वर्ड क्या हो गया? सी सी। यहां पे सी होगा तो क्लियरेंस एंगल कितने का होगा? सात का। तो देखो इसमें क्लियरेंस एंगल है, क्लियरेंस एंगल, ये देखो क्लियरेंस एंगल इसमें है, सात अंश का क्लियरेंस एंगल है। तो ये दूसरा वर्ड बताता है, पहला शेप, दूसरा क्लियरेंस एंगल।
इसके बाद थर्ड वर्ड यम, यम बताता है टॉलरेंस, मतलब ये जैसे हमारी इंसर्ट है ट्रायंगल शेप की, तो इसमें एक सर्किल की बात करें, जब इसमें एक सर्किल बनता है तो उस इस इसकी यम और ये इसका डाया और ये इसकी थिकनेस, इसमें कितने की टॉलरेंस है। तो देखो अलग-अलग क्लास की आती है। C N M, M class की वाली जो है, यम क्लास के लिए देखो आईसी सर्किल का डाया बता रहा है कितना है, और इसके यम जो कटिंग में भाग लेगा उसमें टॉलरेंस, और, और ये इसकी डी, इसकी डी। तो ये यम क्लास और यू क्लास और जी, तो अलग-अलग क्लास की आती है। जनरली आपकी यम क्लास की ही मिलेगी, जो इसमें टॉलरेंस बताती कितने हैं, तो कैपिटल यम, तो सी एन एम, तीन वर्ड हो गए। अब हम बात करेंगे जी। जी बताता है इसके चिप ब्रेकर का टाइप, टाइप कितने तरह के चिप ब्रेकर आते हैं। तो देखो N no in no chip breaker no hole. देखो होल के चिप इंसर्ट के अंदर होल, जैसे देखो एक इंसर्ट के अंदर होल है और इनमें चिप ब्रेकर, तो ये बताता है चिप ब्रेकर है या होल है या नहीं। देखो इन इंसर्टों में देखो अलग-अलग होल है, तो देखिए ये बताता है टाइप, उसका चिप ब्रेकर बताता है कि चिप ब्रेकर कैसे है। देखो अलग-अलग चिप ब्रेकर हैं और इनमें होल है या नहीं है। तो देखो एन, अगर यहां पे जी है, जी मतलब जैसे देखो T N M G, G, तो देखो ये जी, इसमें एक सिंगल होल है और ये चिप ब्रेकर है। ये स्टेप दिख रहा है, चिप ब्रेकर बोले जाते हैं। ये देखो अलग-अलग चिप ब्रेकर के टाइप है। और ये होल, जैसे देखो सी सी एम टी, ये क्या है सी सी एम टी, इसमें टी है, तो टी का मतलब क्या है, काउंटर होल। इसमें होल जो काउंटर है और चिप ब्रेकर वन साइड, खाली ऊपर ऊपर है, सेकंड साइड नहीं है। तो एन में देखिए क्या होता है, नो चिप ब्रेकर, कोई भी चिप ब्रेकर नहीं होते हैं। ए में सिंगल होल और नो चिप ब्रेकर, और जी में single hole double side chip breaker, और एम में single hole single side chip breaker, R में single side chip breaker without hole, और वी डब्ल्यू में देखो V W to V counter hole लेकिन चिप ब्रेकर नहीं है। लेकिन यहां से टी से एच, देखो जो सी सी एम टी का एग्जांपल हमने बताया, काउंटर होल देखो स्क्रू होल या counter hole, single side chip breaker, तो ये बताता है चिप ब्रेकर। ये पांचवा वर्ड सी एन एम जी के बाद ये जो ट्वेल्व है, ये पांचवा वर्ड बताता है cutting edge length. Cutting edge length यहाँ से लेके यहाँ तक या यहाँ से लेके यहाँ तक, ये किसकी दूरी कितनी होगी। तो देखो यहाँ पे ट्वेल्व है, तो ये बताता है, देखो अब जैसे बी एन एम जी, देखो दोनों बी एन एम जी है, ये सोलह, सोलह, सोलह की है और ये बारह की है। जैसे देखो ये डी, डी एन एम जी, ये देखो ये सोलह की है और ये बारह का है। तो कटिंग एज लेंथ यहां से लेके यहां तक, ये जो पांचवा वर्ड बताता है कटिंग एज लेंथ, तो ये इस तरह ये इंसर्ट की साइज बताती है। जैसे देखो डब्ल्यू एन एम जी और ये देखो सी सी एम टी, तो ये सोलह और बारह और आठ, ये कटिंग एज लेंथ बताती है कि इसकी यहां से लेके यहां तक, मतलब इंसर्ट की साइज। इसके बाद बात करते हैं इंसर्ट की थिकनेस। देखो सिक्स वर्ड इंसर्ट की थिकनेस, ये देखो ये जीरो फोर की है, मतलब point four, four point six M M, ये कोड बोले जाते हैं जीरो फोर। और देखो ये जीरो टू की है। तो ये इंसर्ट की जो छठवां वर्ड है ये बताता है इंसर्ट की थिकनेस। ये जीरो फोर, ये देखो यहां पे आया ना zero two, zero three, T three, T zero four, zero six, तो यहां पे कुछ भी हो सकता है छठवें पे। तो जो उसकी इंसर्ट की जो थिकनेस होती है वो शो करते हैं कोड में जीरो फोर, और उसको एम एम में ऐसे शो करते हैं, जैसे जीरो फोर की है तो four point seven six insert की थिकनेस। इसके बाद हम बात करते हैं ये सातवां वर्ड जो जीरो एट है, ये बताता है टूल नोज या कॉर्नर रेडियस। कॉर्नर रेडियस मतलब यहां जो ये कॉर्नर पे, ये देखिए यहां पे ऐसे झुका, ये देखो, ये देखो ये ऐसे करके ऐसे बन रहा है, यहां पे एक रेडियस बन रही है ऐसे करके ऐसे, यहां पे रेडियस बन रही है, वो रेडियस कितने की।
ये, ये चीज कॉर्नर रेडियस कहलाती है जो ये सेव करता है। जीरो एट का मतलब यहाँ पे जो कॉर्नर रेडियस है आर ई है वो जीरो एट कोड है, मतलब point, zero point eight M M. तो ये कोड मिलते हैं। तो ये कोड देखिए कॉर्नर रेडियस कितने की है। अगर यहाँ जीरो फोर है तो पॉइंट फोर की इंसर्ट है, जीरो टू है तो पॉइंट टू की इंसर्ट है, कॉर्नर रेडियस या नोज रेडियस। इसके बाद आर, ये बताता है हैंड ऑफ टूल, वो राइट हैंड है या लेफ्ट हैंड टूल है। तो देखो जनरली इंसर्ट हमारी देखो हमेशा इसमें इसको राइट हैंड हो जाए, लेफ्ट हैंड में लगा दोगे तो left hand, right hand tool holder में लगा दोगे तो राइट हैंड। तो ये बताता आठवां टूल बताता है हैंड, आठवां वर्ड बताता है हैंड ऑफ टूल। और ये बताता है नौवां चिप ब्रेकर, चिप ब्रेकर कैसा है। तो देखो यहाँ पे ये कोड दिया है। तो इंसर्ट का डेजिग्नेशन सिस्टम पहला वर्ड बताता है शेप, वो सी शेप की है। क्लियरेंस एंगल जीरो का है, एन मीन्स यम मतलब टॉलरेंस इसकी यम क्लास की है, जी मतलब सिंगल होल, उसमें एक होल है, और डबल साइड ऊपर और नीचे ब्रेकर है। इसकी कटिंग एज लेंथ यहाँ से लेके यहाँ तक की इसकी बारह की है, और इसकी थिकनेस इंसर्ट की कितनी है, चार की है। जीरो फोर मतलब four point seven six M M की है, और जीरो एट मतलब नोज रेडियस या कॉर्नर रेडियस वो कितने की है, पॉइंट एट एम एम की है। राइट हैंड का टूल है, और इसका ये चिप ब्रेकर बताता है कैसा है। एम पी भी करके आता है, medium popular, M L medium light, ये चिप ब्रेकर ये मैन्युफैक्चरर देता है। तो ये था insert designation system.